हलो डियर स्टुडेंट्स कैसे हैं आप उमीद बढ़िया होंगे तो जैसे कि आपको अल्रेडी पता ही है कि आपके टैंथ के बोर्ड एक्जाम का जो पूरा पैटरन है वो चेंज है इस बार इस बार आपका जो पूरा सेशन है एक साल का उसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है ट्रंग बन एंड ट्रंटो तो जो आपके फर्स्ट ट्रम के एक्जाम है वो नॉम्बर दिसंबर में होंगे और यह एक्जाम जो है आपके वे अब्जेक्टिव टाइप मल्टिपल जो इस कोश्चिन बेस्ट एटी मार्क्स का पेपर होगा पर सब्जेक्ट का और यह आपका एक्जाम OMR सीट पे होगा यानि आपको जो है सर्कल स्टार करने आंसर चार ओप्शन दियोंगे A, B, C, D उनमें से एक का तो उसी सबसे अभी से आपको जो त्यारी है वो पीपर के कोर्डिंग करनी पड़ेगी और उसी पैटरन को जहान में रखते हुए हम पोईम कर रहे हैं तो वीडियो अप लास्ट तक देखिए पहले हम पोईम करेंगे दा टाइगर इंद जू जो आपकी थर्ड पोईम है और उसके बाद में जो मोस्ट एक्सपेक्टेड कोश्चन है ज्यादा नहीं बताऊंगा आपको दस पंदरा ही बताऊंगा और मुझे लगता है अल्मोस्ट उसमें कवर हो जाएंगे जितने कोश्चन आपके आने वाले हैं यह टाइगर इंद जू आपकी थर्ड पोईम है जिसके पोईट है लिसले नौरेस तो इसमें इनोंने एक टाइगर का जो उसका नेचरल है भीट एक्ट यानि नेचरल रहने की जगह ह है एक उसमें क्या के ढृफंस होता है टाइगर के अटिट्यूट में क्या डिफर희ण सुट 2019 सुटाय तो चलिए शुरू करते ही स्टक इनीपा इनीज़ वेट स्टू दांफियो स्ट्ट्रिप ऑफ इस कि तो यहां पे क्या है कि जो टाइगर है वो जूमें है और होता है to work with a proud गरव के साथ चलना vivid का meaning होता है clear strips का मतलब lines या धारिया और steps का मतलब कदम और cage का मतलब पिंजरा कि जो tiger है वो गरव से अपनी clear दिखने वाली जो धारियां है उनको grand किये हुए जो अपना पिंजरा है उसमें कुछ कदम चलता है on is pads of velvet quiet और उसके जो pads यानी पाओं के पंजे के निचले इस से हैं वो velvet, velvet ये एक type of cloth होता है जिसको मकमल बोलता है इंदी में it means a very soft clothes की वो अपने velvet जैसे pad जो है उन पे चल रहा है उन पैरों पे चल रहा है और वो quiet है, in is quiet rich और उसका जो शान्ती है चुपी है, उसमें क्या एक rage है, rage means होता है anger, गुसा, कि वो गुसे में है पर वो कुछ कर नहीं सकता है इसलिए वो क्या कर रहा है कि अपने पिंजरे में जो है, छोटा सा जो पिंजरे है जिसमें कुछ कदम चला जा सकता है उसे में चल रहा है he should be lurking in the shadow यहां पर lurking का मिला होता है hiding, चुपना sliding, throw the long grass और slide का मिला होता है किसी चीज़ से easily pass करना तो अब जो point है वो comparison कर रहा है कि जू के comparatively जंगल में अगर इस समय tiger होता तो वो क्या कर रहा होता तो यहां पर point कह रहा है कि इस समय वो lurking in the shadow यानि वो कहीं चाया में छुपकर बैठा होता शिकार के लिए sliding, throw the long grass और जो जंगल का लंबा, लंबे घास होते है उनके बीच में बड़ी असानी से चल रहा होता near the water hole where the plumpt year pass और वो कहां पर होता कि जो पानी का स्रोत है यानि जहां पर जंगली जानवर पानी पीने आते है where the plumpt deer pass और जहां से जो deer हैं वो पास करते हैं और कौन से deer plump, plump यानि मोटे ताजे जो fatty deer हैं वो गुजरते तो वहां पर वो शिकार के लिए पेरिज देखे he should be snarling around the houses at the jungle siege कि इस समय जो है वो जो मकान है जंगल के किनारे पर यानि जो जंगल का किनारा है वहां पर वो snarling कर रहा हुता snarling का meaning होता है कि growling यानि गुरा रहा हुता जंगल के किनारे के पास जो गाउं में लोग रहते हैं उन के उपर bearing his white fangs bearing का मलब होता है to show naked यानि दिखाना कि वो अपने जो white यानि सफेद और fangs यानि teeth कि अपने सफेद जो दांत है वो दिखा रहा होता his claws अपने जो पंजे है वो दिखा रहा होता terrorizing the village और terrorize कमला होता है frightened करना बैबीद करना कि गाउं वालों को ड्रा रहा होता गाउं को ड्रा रहा होता but he is locked in a concrete cell अब फिर से poet उसको दुबारा जू में ले आए एक टाइप से तो परंदू वो क्या है कि अभी जंगल में नहीं है असल में वो कहाँ है एक concrete के cell में concrete means होता है made from cement and stones कि जो cement और पत्थरों और हींटों से बनाओ और cell means cage कि परंदू वो जो है locked है कैद है एक concrete के cell में his strength behind bars strength means होता है power ताकत कि उसकी जो ताकत है behind bars का मतलब होता है कैद में prison में कि परंदू उसकी सारी जो ताकत है वो जेल के अंदर एक prison के सलाकों के पिछे बंद है stalking the length of his cage ignoring visitors और अब वो क्या कर रहा है कि अपनी जो cage की length यानि जो लंबाई है उसी को इना परा है यानि उसी में चल रहा है जो थोड़ा बहुत जगह है cage में ignoring means होता द्यान नहीं देना तो जो visitors हैं उनको ignore कर रहा है यानि उसकी तरफ उसका कोई द्यान या interest नहीं है अब last one देखे he hears the last voice at night कि रात को उसको आखरी जो आवाजें होती है रात की वो सुनाई देती है the patrolling cars और वो आवाज जो होती है patrolling cars की यानि जो गस्त करने वाले police की गाड़ियां होती है उनके siren की and stare with his brilliant eyes at the brilliant stars और क्या करता है वो अकेले आस्मान में चमकते होई सितारों को अपनी चमकती होई आँखों से देख रहा है तो यहां पर point का is line का meaning यह है कि जो sky है वो zoo में भी सेम होता है और जंगल में भी सेम होता है तो वहां पर लेटा हुआ जो tiger है वो अकेला आस्मान के जो तारे हैं उनको अपनी चमकती होई आँखों से निहा रहा है तो दोस्तो यह तो थी आपकी poem अब जैसे कि आपको पहले बताया कि आपकी question आने वाले हैं इस बाहर multiple choice के तो जो most important question है कुछ वो हम कर लेते हैं important points है इस poem कि जो हमें mind में रखने है इसमें पहला क्या है importance of freedom कि इसमें जो poet है वो क्या चीज़ express कर रहा है कि freedom की क्या importance होती है और दूसरी चीज़ क्या है कि यहाँ पर poet जो है वो comprehension कर रहा है दूलना कर रहा है कि चीज़ की कि tiger जो है वो zoo में कैसा है और अपने natural habitat यानी jungle forest में कैसा है तीसरी चीज़ जो हमें माइंड में रखनी है वो है tiger का mood कि जब tiger अपने natural habitat यानी jungle में होता है तब वो joyful और happy होता है और जब वो zoo में यानी एक type से jail में होता है तब वो careful of rage यानी he is angry और वो trouble में है unhappy है अब देख लीजिए questions अब फर्स्ट कॉस्चन है how does tiger feel in a cage तो इसका अंसर आएगा angry कि वो गुसे में है ये option में आपकी rage भी आ सकते है तो ये दोनों चीज़ आपने ध्यान रखनी है angry और rage इस मीनिंग इनका एक ही है who is the point poet आपको पता ही है option B लिजले नौरेस उसके पाद में थर्ड देखिए कि where does the tiger snareling कि जो टाइगर है वो कहां पे snarele कर रहा है तो जैसे हमने पढ़ा था कि at the age of jungle कि जंगल के किनारे आके वो snarele कर ला है snarele का मला हो तो growling या आपके गुराना आवाजे निकालना फोर देखिए how are the eyes of the tiger कि tiger की eyes जो है वो कैसे हैं तो ये लास्ट पैरा में आपने देखा था कि tiger जो है अपनी brilliant eyes से brilliant stars को stare कर रहा है तो इसका option होगा see brilliant फिर्फ है how does the tiger feel in the jungle अब जंगल में tiger कैसा feel करता है happy करता है contented यानि संतोस्ट भी है और free भी है तो इसका option हाईगा all the above कि ये जो तीन option है तीनों ही सही है what does pads of velvet mean regarding the tiger soul कि tiger की जो पैरों की soul है वहाँ पे pads of velvet का क्या meaning हुआ कि ये hard है rough है soft है या all the above है तो जाहिर सी बात है velvet यानि मकमल soft होता है तो इसका meaning soft रहेगा हम next देखे how does the tiger walk through the grass की grass से कैसे वाँ करता है तो जैसे अपने पैर में देखा था कि he slide through the grass की वो असानी से गास के बीच में से वाँ करता है इट देखे हुम डज दे टाइगर हंट नियर दा वाटर होल्स की जो वाटर होल होता है पानी का स्रूफ होता है वहां पे टाइगर किस चीज का सिकार करता है तो यह हमने पढ़ा था प्लम्प डियर तो इसका उप्शन आईगा आपका डियर नेक्स्ट वन देखे अब जो आपका नाइंथ है की वेर शूट दा टाइगर हाइड हिमसेल्फ और हंटिंग की टाइगर हंटिंग के लिए खुद को कहां पे हाइड करता है तो जिस परकार की पोएम में बताया गया था की नियर दा वाटर होल की वो जल किस रोत के पास खुद को हाइड करता है इसमें उप्शन में ग्रास भी आ सकता है या हाई ग्रास आ सकता है तो वो फिर कॉस्चिन थोड़ा अलग होगा तो ये दोनोई चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है How does the tiger in the cage react to the visitors की cage में जो tiger है वो कैसे react करता है visitor को तो poem में बताया गया है कि वो ignore करता है visitor को यानि उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं देता है तो इसका option आपके C आएगा Next one देखे Which body parts of the tiger is mentioned brilliant in the poem की tiger की कौन से body part को brilliant का गया तो eyes जो है उनको brilliant का गया option C अब 12 देखे What is the mark of the identity on the tiger body की tiger की body पे कौन सा ऐसा mark होता है जिससे हम identify कर सकती है की यह tiger है तो यह होता है strips यानि जो lines होती है दारियां होती है 13 देखे At what does the tiger stare at midnight की जो midnight है आदी रात को tiger किन चीज़ों को देखता है किन चीज़ों को घूरता है तो वो हैं स्टार्स अब लास्ट वन देखिए की what sound does the tiger hear at the midnight according to the poem की poem के अंसार midnight को कौन सी sound जो है tiger सुनता है तो यहां पर बी पेट्रोलिंग कार्स तो यह आपके most expected most important mcq थे जो surely इन में से कोई आपके paper में आ जाना चाहिए और इनका जो pdf है वो मेरे टेरिग्राम चैनल पर हुपलब्द है यह जो अभी आपको करवाए है तो आप description में जो आपका 10th class का group है English study material का उसको join कर सकते हैं तो hope आपको वीडियो पसंद आया होगा तो भाई पसंद आया है like करें तो बढ़ी है नहीं भी करें तो भी चलेगा पर दो चीज़े आपको जरूर करनी पड़ेंगी वो भाई पहली तो यह है कि चैनल सब्सक्राइब कर लो और दूसरी यह है कि जो आपकी classmates हैं या जो भी आपके friends आपकी same class में हैं तो अगर आपको यह material अच्छा लगा काम का लगा तो थोड़ी सी मैनत करके इसको share जरूर कर दीजिएगा so thanks for watching have a nice day